एवरीवन, एक्सरसाइज 7.1 का क्वेश्चन नंबर 10 बताऊंगा मैं इस वीडियो में। और ये एक्सरसाइज 7.1 का लास्ट क्वेश्चन है NCERT का क्लास टेंथ के। तो इसमें कह रहा है find a relation between x and y such that point x और वाई। देखो इसमें जो रिलेशन कह रहा है निकालने के लिए, रिलेशन, ठीक है, रिलेशन का मतलब ये है इसको मतलब जैसे two x plus three y minus five equal to zero, इस फॉर्म में आपको मतलब करना है, ये इस इक्वेशन के फॉर्म में आपको इस सवाल को सॉल्व करना है। ये मैंने एक एग्जांपल बता रहा है, ये इसका आंसर नहीं है। तो इस तरह के फॉर्म में, इस फॉर्म में आपको जो है ये चेंज करके आपको बताना है, इसका रिलेशन बताना है, ठीक है। तो इसमें मैं क्वेश्चन रीड करता हूँ, कह रहा है find a relation between x and y, x और वाई के बीच के रिलेशन आपको बताना है, such that point x y is equal distance. इसमें भी इसी तरह का मैं ग्राफ बना देता हूँ। जैसे मान लो यहाँ पर कोई एक्स और वाई कोई एक पॉइंट है, ठीक है, यहाँ से इक्वल डिस्टेंस पर दो पॉइंट है, यहाँ पर एक पॉइंट है और यहाँ पर एक पॉइंट है। तो ये जो पॉइंट है ये थ्री एंड सिक्स है और दूसरा जो है माइनस थ्री और फोर है, ठीक है। इसमें भी कह रहा है ये दोनों जो है ये इक्वल डिस्टेंस है, ये इसे आप ए मान लो, इसे बी लेट कर लो और इसे सी लेट कर लो, ठीक है। ये जो A B equal A C है, तो इसमें लिख देता हूँ मैं जो ये आंसर में जो यहाँ पर गिवन क्या है, गिवन है ये जो ए बी है ये ए सी के इक्वल है, कह रहा है ना equal distance. Point x and y, x comma y is equal distance from the point three six, three six and minus three और फोर, ठीक है। तो इसमें ए बी और ए सी इक्वल दिया हुआ, कहने का मतलब मैंने इसे ए बी सी लेट कर लिया है, तो इसे ए बी और ए सी इसमें इक्वल है। तो ये भी क्वेश्चन नंबर सेवन नाइन जैसा ही है, इन दोनों, ये दोनों निकाल करके डिस्टेंस फॉर्मूला से दोनों को इक्वल कर दूंगा तो इसमें एक्स और वाई के बीच के रिलेशन हमें पता चल जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ for A B, A B के लिए देखो एक्स वन का वैल्यू क्या है, एक्स है, वाई वन का वैल्यू थ्री है, ठीक है, एक्स टू, एक्स टू का वैल्यू क्या है, सॉरी ये एक्स वन वाई वन और ये एक्स टू का वैल्यू थ्री है और वाई टू का वैल्यू सिक्स है। देखो ये एक्स वन का वैल्यू एक्स, वाई वन का वैल्यू थ्री, ये वाई है ना, वाई वन का वैल्यू, सॉरी ये वाई वन का वैल्यू वाई है। देखो यही सब अगर मिस्टेक हो जाता है ना, सवाल पूरा जो है आपका गलत हो जाता है। एक्स टू का वैल्यू ये हो जाएगा, ये हो गया एक्स टू का वैल्यू और ये जो है ये वाई टू का वैल्यू, मतलब ये जो है आपका ये हो गया एक्स वन, ये हो गया वाई वन, ये हो गया एक्स टू और ये हो गया वाई टू। तो इसमें अब क्या करना है आपको ए बी निकाल लेना है डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करके। डिस्टेंस फॉर्मूला क्या कहती है, x two minus x one का स्क्वायर और plus y two minus y one का स्क्वायर, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, एक्स टू, एक्स टू है आपका थ्री, ठीक है ना, थ्री माइनस एक्स का स्क्वायर और प्लस वाई टू क्या है, वाई टू है आपका सिक्स, सिक्स माइनस वाई का स्क्वायर, ठीक है। इसमें ए माइनस बी का फॉर्मूला का आपको यूज करना है, तो ए माइनस बी का फॉर्मूला क्या होता है, A square plus B square minus two A B, ठीक है, ये होता है। तो मैं इसमें क्या करता हूँ, इसी फॉर्मूले का यूज करता हूँ। तो देखो इस फॉर्मूले का अगर मैं यूज़ करूँगा तो ए का वैल्यू थ्री है तो थ्री का स्क्वायर यानी कि नाइन, मैं इसे डायरेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, और ये प्लस बी का स्क्वायर तो यानी कि एक्स का स्क्वायर, ठीक है, और माइनस में टू ए बी, तो देखो टू ए बी तो थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स हो जाएगा, ठीक है। ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर पर मैंने इसे लगाया, प्लस में इसे भी ए माइनस बी का होल स्क्वायर पे करेंगे सॉल्व हम, दिया जाएगा सिक्स का स्क्वायर यानी कि थर्टी सिक्स, ठीक है, प्लस वाई का स्क्वायर और माइनस हो जाएगा सिक्स टू जा ट्वेल्व वाई, ठीक है। आप, आप इसे सॉल्व कर लेना, ए माइनस बी का होल स्क्वायर पर इतना ही आएगा, ठीक है। इन दोनों को मैंने सॉल्व कर लिया। इसके अंदर में अब थोड़ा सा क्या करना पड़ेगा हमें सॉल्व करना। देखो अगर ये चीज़ें अगर आपको समझ नहीं आया तो मैं आपको एक बार बता ही देता हूँ। यहाँ तक मैंने इसका वैल्यू लिखा है, देखो थ्री माइनस एक्स का स्क्वायर, तो ये देखो ए स्क्वायर तो यानी कि थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, बी स्क्वायर यानी कि एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, और माइनस टू इंटू ए के जगह पर थ्री और बी के जगह पर एक्स, ये थ्री का स्क्वायर तो नाइन प्लस एक्स स्क्वायर और माइनस होएगा थ्री टू जा सिक्स एक्स हो गया। यही चीज़ मैंने लिखा है ना, nine plus x square minus six x है ना, उसी तरह से आप इसको भी सॉल्व करके देख लेना। तो इजी सा है, इस, ये तो आता, आपको आता ही होगा। इसमें अब थोड़ा सा सॉल्व क्या करना है, इसको रीअरेंज कर देता हूँ, एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर पहले लिख देता हूँ मैं, ठीक है, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर पहले लिख दिया मैंने। उसके बाद माइनस सिक्स एक्स और माइनस ट्वेल्व है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा और साइन माइनस करेगा, तो ये आ जाएगा आपका एटीन एक्स, इसका और इसका भी हो गया। अब रहेगा क्या गया, ये दोनों रह गया, तो इन दोनों को अगर आप ऐड कर दोगे, प्लस में दोनों तो ऐड करो, तो ये कितना आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा आपका फोर्टी फाइव, ठीक है। ये आ गया आपका ए बी का वैल्यू। फिलहाल अभी इसे यहीं पर छोड़ देता हूं मैं, यहीं पर मैंने इसे छोड़ दिया। अब आपको ए सी निकालना है, तो ए सी के लिए क्या हो जाएगा, इसमें मैं फॉर्मूला नहीं लिखूंगा, डायरेक्ट मैं इसमें पुट कर देता हूं। देखो ए सी के लिए एक्स वन वाई वन यही रहेगा और ये हो जाएगा आपका एक्स टू और वाई टू, तो x two minus x one यानी कि माइनस थ्री माइनस एक्स का square, minus three minus x का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस में ये कितना है फोर है, तो फोर माइनस वाई का स्क्वायर, फोर माइनस वाई का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो इसे भी मैं डायरेक्ट कर देता हूँ, नहीं तो इसे मैं कर देता हूँ, चलो अच्छे से कर देता हूँ। देखो माइनस थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, ए माइनस बी का स्क्वायर, तो A square plus B square, ठीक है, और माइनस हो जाएगा टू ए बी, तो माइनस टू इंटू ए के जगह पर है आपका माइनस थ्री और बी के जगह पर है आपका एक्स, ठीक है। फिर प्लस में, प्लस में ये फोर का स्क्वायर, ठीक है, और प्लस वाई का स्क्वायर और माइनस हो जाएगा two into A into Y, ठीक है, ए की जगह पर फोर और बी की जगह पर वाई। अब इसे सॉल्व कर देता हूं मैं, इसे अगर आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा आपका कितना, थ्री का, ये माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस में नाइन होगा और ये हो जाएगा प्लस एक्स स्क्वायर, ये आ जाएगा देखो माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स प्लस में फोर का स्क्वायर यानी कि सिक्सटीन और ये हो जाएगा प्लस वाई स्क्वायर और ये आ जाएगा माइनस फोर टू ज़ा एट वाई। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा मैंने कैसे करा है, बस आप कैलकुलेशन पे ध्यान रखना। अगर छोटी सी भी गलती हो जाए तो फिर ये प्रॉब्लम हो जाता है, सवाल सॉल्व नहीं होता, आंसर नहीं आता। ठीक है, मेरे से भी गलती हो जाती है। ठीक है, तो आ, आप लोग बिल्कुल केयरफुली करना, सब कुछ वैल्यू आराम से पुट करना और इजीली सॉल्व करना। तो यहाँ पर देखो इसको थोड़ा सा और मैं रीअरेंज कर देता हूँ। ये हो गया एक्स स्क्वायर को पहले लिख दिया, फिर वाई स्क्वायर को लिख देता हूँ। थोड़ा सा दिखने में ये अच्छा होता है इसलिए मैं पहले ऐसे लिख रहा हूँ, नहीं तो ऐसे कोई मैंडेटरी नहीं है जो पहले आप यही लिखो। देखो ये सिक्स एक्स और ये प्लस सिक्स एक्स, ठीक है, यहाँ पर जो है एक छोटी सी गलती हो गई है मेरे से, चलो मैं आपको बताता हूँ। ये सिक्स एक्स और माइनस एट वाई, ठीक है, ये सिक्स एक्स और minus eight y, six x और माइनस एट वाई, और देखो यहाँ पर नाइन और प्लस सिक्सटीन प्लस नाइन करोगे तो ये आ जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव। अब मैं बताता हूँ जो गलती क्या हुई है मेरे से। देखो यहाँ पर जो है ये यहाँ पर माइनस सिक्स एक्स है और यहाँ पर माइनस ट्वेल्व वाई है, तो ये एक्स कैटेगरी का और ये वाई कैटेगरी का, इन दोनों को मैं ऐड नहीं कर सकता ना, नहीं कर सकता, तो यहीं पर हमारा जो है ये मिस्टेक हुआ है। तो ये यहाँ पर माइनस सिक्स एक्स ही रहेगा, ये माइनस सिक्स एक्स ही रहेगा यहाँ पर, ठीक है, और इसमें जो है ये माइनस ट्वेल्व वाई यहाँ पर एज इट इज ऐसे ही रहेगा। ठीक है, ये चीज़ें जो है जो मिस्टेक था ये आप मत करना, मैंने बोला था इन सब तरह के सवाल मिस्टेक हो जाता है, इसलिए ध्यान से करना। ठीक है, तो देखो यहाँ पर ये एक्स वाला टर्म है, ये वाई वाला टर्म है, और ये छोटी मोटी मिस्टेक नहीं, बहुत बड़ी मिस्टेक है। तो ये एक्स और वाई को हम ऐड नहीं कर सकते हैं, इसलिए माइनस माइनस सिक्स एक्स और माइनस ट्वेल्व ये एज इट इज़ ऐसे ही रह जाएगा। ठीक है, तो अभी देखो ये आ गया आपका ए सी का वैल्यू। देखो अभी मैंने अगर इसको मैं सॉल्व करता था तो सॉल्व करता ही रह जाता, आंसर आता ही नहीं इसका, क्योंकि मैंने ऑलरेडी यहाँ पर मिस्टेक कर रखा था। अब देखो अब हमारे पास क्या है, we have A C equal, मतलब A B equal A C, A B equal A C हमारे पास है। तो ए बी और ए सी को मैं क्या करूंगा, इक्वल कर दूंगा। तो ये इसको मैं लिख देता हूँ root x square plus y square minus six x, ठीक है, प्लस फोर्टी फाइव और माइनस ट्वेल्व वाई, ठीक है, minus twelve y equal to, ये ए बी का वैल्यू था। अब ए सी का वैल्यू मैं यहाँ पर लिख दूंगा, तो ए सी का वैल्यू अगर लिखूंगा तो ये क्या है, x square plus y square plus six x minus eight y plus twenty five, ठीक है, ये चीज लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे, तभी तो ये स्क्वायर हट जाएगा, ये रूट हट जाएगा। तो मैं लिखूंगा स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों तरफ स्क्वायर करने पर। तो मैं इसको नेक्स्ट पेज में आपको समझाता हूँ। तो स्क्वायर करना है दोनों तरफ, है ना, तो मैं क्या करता हूँ, इसके दोनों तरफ स्क्वायर कर देता हूँ। ये रहा, देखो स्क्वायर करने से क्या होगा, इसका जो रूट है वो कैंसिल हो जाएगा। तो मतलब ये स्क्वायर से जो है आप रूट कैंसिल कर सकते हो, इस स्क्वायर से इस रूट को कैंसिल कर दिया, तो नीचे में जो रह गया वो आप यहाँ पर लिख दो। देखो ये हो गया x square plus y square minus six x, ठीक है, plus forty five minus twelve y equal to x square plus y square plus six x minus eight y और प्लस ट्वेंटी फाइव, ठीक है। जो यहाँ पर रह गया मैंने वो यहाँ पर लिख दिया। अब देखो यहाँ पर ध्यान से देखो, ये एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा क्योंकि इधर अगर शिफ्ट करोगे तो माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा क्योंकि इधर शिफ्ट करोगे तो माइनस होगा, प्लस माइनस कैंसिल हो जाएगा। तो रह क्या गया देखो, माइनस सिक्स एक्स और माइनस सिक्स एक्स, ठीक है। अब यहाँ पर जो है वो मैं लिख देता हूँ, minus six x plus forty five minus twelve y equal to, यहाँ पर प्लस मतलब ये six x minus eight y और प्लस ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, सबको इधर शिफ्ट कर लेता हूँ। सबको इधर शिफ्ट करने का मतलब है देखो minus six x plus forty five minus twelve y minus six x, इसको इधर शिफ्ट कर रहा हूँ, प्लस एट वाई और minus twenty five equal to zero. सबको इधर शिफ्ट कर लिया तो इधर जीरो रह जाएगा। अब देखो यहाँ पर माइनस सिक्स एक्स और माइनस सिक्स एक्स कितना हो जाएगा, माइनस ट्वेल्व एक्स हो गया। इन दोनों का तो हो गया। अब वाई वाला टर्म देखता हूँ, माइनस ट्वेल्व वाई और प्लस एट वाई है, तो ये माइनस में ही होगा, कितना होगा, ये आ जाएगा माइनस फोर वाई। ट्वेल्व वाई में से एट वाई जाएगा तो फोर बचेगा, लेकिन माइनस वाला बड़ा है इसलिए माइनस वाई रह गया, ठीक है। अब, अब क्या हो जाएगा इसमें, देखो माइनस फोर वाई, अब इसमें रह कौन सा गया टर्म, ये भी हो गया, ये भी हो गया, हाँ बस नंबर वाला रह गया, ये और ये। तो 25 में से अगर, सॉरी 45 में से अगर 25 जाएगा तो कितना बचेगा, ये प्लस में रह जाएगा आपका, फाइव में से फाइव गया तो जीरो और टू में से टू यानी कि ट्वेंटी इक्वल जीरो, ठीक है। अब इसमें आपको क्या करना है, इसमें देखो चूंकि यहाँ पर फर्स्ट टर्म माइनस में नहीं हम रखते हैं तो इसमें से हमें माइनस फोर मैं क्या करता हूँ कॉमन ले लेता हूँ। तो माइनस फोर इन तीनों में से कॉमन आ रहा है तो मैंने तो तीनों में से कॉमन ले लिया, तो माइनस फोर कॉमन ले लूंगा मैं, इसमें तो क्या बचेगा, ये बच जाएगा आपका थ्री एक्स, ठीक है, और ये माइनस आ गया कॉमन में तो ये हो जाएगा प्लस वाई, क्योंकि फोर तो बाहर आ गया, माइनस भी बाहर आ गया तो प्लस वाई बचा और प्लस में फाइव बच गया इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब ये आ जाएगा आपका three x plus y plus five equal to zero by minus four, ठीक है। ये माइनस फोर को मैंने इधर शिफ्ट कर दिया, मल्टीप्लाई में था तो इधर डिवाइड में आ गया, ये कैंसिल होकर के जीरो ही बचेगा, है ना। तो ये आपका आ गया कितना, three x plus y plus five equal to ज़ीरो, ठीक है। तो आ, हाँ, तो ये जो है आपका रिलेशन आ गया, एक्स और वाई के बीच में आपको रिलेशन लाना था ना, और मैंने आपको स्टार्टिंग बोला था जो एक्स और वाई के इसके बीच में ऐसे इक्वेशन के फॉर्म में आपको लाना है। तो I hope आपको ये इजीली समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो बस यहाँ पर जो छोटी सी मिस्टेक हुई थी वो आप मत करना, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है बहुत बड़ी मिस्टेक थी, मैंने एक्स और वाई टर्म को नहीं जोड़ सकता था, मेरे से देखने में मिस्टेक होगी, मैंने इसे एक्स और यहाँ जो था ना मैंने इसे एक्स और इसे भी एक्स समझ लिया था, है ना, इसीलिए तो देख के सोच के करना, आपसे गलती नहीं होनी चाहिए, गलती नहीं होगी तो सवाल आपका इजीली सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर एक्स और वाई वाला टर्म था तो मैंने एक्स वाई टर्म अलग अलग ही यहाँ पर लिखना होता है। तो इजी सा ही क्वेश्चन था, कोई हार्ड नहीं था, बहुत ही इजी क्वेश्चन था। तो I hope आपको इजीली समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट हो तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लेना, मैं आपको उसका सॉल्यूशन ज़रूर बताऊंगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।